हेलो नमस्ते, HS NEWS में आपका स्वागत है और मैं लेकर आता हूं आपके लिए स्पोर्ट्स से जुड़ी हर बड़ी खबर। तो आज हम बात करेंगे Team India के उस खिलाड़ी के बारे में जिसकी फॉर्म को लेकर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। पिछले दिनों कप्तान Dhoni की धीमे बल्लेबाजी को लेकर कई क्रिकेट दिग्गजों ने सवाल उठाए। Team India ने कल वेस्टइंडीज के खिलाफ खेले गए मुकाबले में आसानी से जीत तो हासिल कर ली, लेकिन टीम के लिए सबसे बड़ी राहत की खबर ये रही कि Dhoni ने ज़रूरत पड़ने पर आखिरी के ओवरों में तेजी से रन बनाए। वेस्टइंडीज के खिलाफ मैच में Dhoni ने इकसठ गेंदों पर छप्पन रनों की शानदार पारी खेली। Dhoni ने अपनी पारी के दौरान सिर्फ तीन चौके और दो छक्के लगाए, जो कि उनके बैटिंग स्टाइल के बिल्कुल विपरीत है। Dhoni की इस पारी के दौरान सबसे दिलचस्प बात यह रही कि Dhoni ने अपनी छप्पन रनों की पारी के दौरान पहले 26 रन 45 गेंदों पर बनाए। इस दौरान उनका strike rate तकरीबन अट्ठावन के आसपास रहा। Dhoni ने अगले 30 रन 16 गेंदों पर बनाए, तब उनका strike rate तकरीबन एक सौ अट्ठासी का था। इस तरह Dhoni की आखिरी ओवरों में 16 गेंदों की पारी उनकी पहली 45 गेंदों की पारी से बड़ी साबित हुई। हालांकि Dhoni ने वेस्टइंडीज के खिलाफ इस मैच में भी धीमी शुरुआत की थी, लेकिन जब Dhoni मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए आए तो उस वक्त भारत की हालत बेहद नाजुक थी, इसलिए Dhoni ने मैच की सिचुएशन के हिसाब से बल्लेबाजी की। लेकिन भारत के पूर्व खिलाड़ी वीवीएस Laxman को Dhoni की धीमी बल्लेबाजी बिल्कुल पसंद नहीं आई और उन्होंने Dhoni को लेकर एक बड़ा बयान दिया। Laxman ने कहा कि Dhoni को अपने इस अप्रोच पर काम करना होगा। उन्होंने कहा कि पारी की शुरुआत में Dhoni का strike rate तकरीबन 40 से 45 के बीच था, इससे टीम पर और उनके साथी खिलाड़ियों पर ज़्यादा दबाव पड़ता है। यह ठीक है कि आप एक अच्छे फिनिशर हैं, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। मैच की शुरुआत में फेबियन एलन जैसे स्पिनर के खिलाफ सकारात्मक इरादे से खेल सकते थे। आज के मैच में भी भारत ने इसी कारण कई विकेट गंवाए, यहां तक कि ViratKohli का विकेट भी इसीलिए गिरा क्योंकि वो दबाव में थे। Laxman ने आगे कहा कि मुझे लगता है कि जिस तरह Dhoni ने अपनी पारी की शुरुआत की, एक दिन उन्हें अपनी इस पारी पर पछतावा जरूर होगा। यह Dhoni के खेल की एक ऐसी कमी है जिस पर Dhoni को बेहद काम करने की ज़रूरत है। इससे पहले Afghanistan के खिलाफ भी Dhoni को अपनी धीमी बल्लेबाजी के लिए आलोचना झेलनी पड़ी थी। पिछले मैच में भी Dhoni के लिए स्ट्राइक रोटेट करना काफ़ी मुश्किल था, जिसकी वजह से सामने वाले बल्लेबाज पर भी प्रेशर बन रहा था और इसका नतीजा ये हुआ कि Team India के कई खिलाड़ियों को तेजी से रन बनाने के चक्कर में अपना विकेट गंवाना पड़ा। Dhoni ने Afghanistan के खिलाफ बावन गेंदों पर 28 रन बनाए थे, जबकि इन्हीं स्पिनर्स के खिलाफ इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने जमकर रन बटोरे थे। आमतौर पर यह बात कही जाती है कि इंग्लैंड के बल्लेबाज स्पिन गेंदबाजों को अच्छा नहीं खेल पाते, लेकिन फिर भी उन्होंने राशिद खान जैसे बड़े स्पिनर के खिलाफ शानदार बल्लेबाजी की। वहीं इसके उलट ये बात सब जानते हैं कि भारत के खिलाड़ी दुनिया में सबसे बढ़िया स्पिन खेलते हैं। Afghanistan के खिलाफ Dhoni की धीमी बल्लेबाजी पर तेंदुलकर ने भी नाराजगी जाहिर की थी। उन्होंने सुझाव दिया था कि केदार जाधव के साथ Dhoni की साझेदारी धीमी थी और उसमें काफ़ी सकारात्मक चीज़ें नहीं दिखाई दी। इसलिए अब इस बात की चर्चा भी जोरों पर है कि Dhoni टीम के लिए क्या उतने ही उपयोगी खिलाड़ी है जितने कि वो पहले थे।
Dhoni का धीमे तरीके से बल्लेबाजी करना किसी को भी रास नहीं आ रहा। ऐसे में कई क्रिकेटर्स का मानना है कि अगर Dhoni इसी तरह की बल्लेबाजी करते रहे तो भारत को सेमीफाइनल या फाइनल जैसे मुकाबलों में इसका बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ेगा, जिस पर बाद में कभी ना खत्म होने वाली बहस भी शुरू हो जाएगी। इसमें कोई दो राय नहीं कि Dhoni ने पिछले कुछ सालों में टीम के लिए जिस तरह की क्रिकेट खेली है उसके लिए उन्हें नहीं जाना जाता। मगर हमें ये बात भी माननी होगी कि विश्व कप जैसे बड़े टूर्नामेंट में Dhoni का अनुभव टीम के लिए सबसे ज़्यादा मायने रखता है। इस बात से तो हम सभी वाकिफ़ है कि दुनिया के बड़े से बड़े बल्लेबाज भी अपने करियर के आखिरी पड़ाव में धीमे लगने लगे थे। ऐसा ही कुछ Dhoni के साथ भी हो रहा है। Dhoni भी अपनी उम्र के साथ थोड़े धीमा होते हुए नजर आए। इससे पहले उनकी फिटनेस को लेकर कई बार कहा जाता था कि Dhoni शायद Team India के सबसे फिटेस्ट खिलाड़ियों में से एक है, लेकिन ये बात भी जगजाहिर है कि मौजूदा टीम में Dhoni से बढ़िया तरीके से कोई खिलाड़ी गेम को नहीं समझ पाता और यही वजह है कि कप्तान कोहली Dhoni की अहमियत को समझ रहे हैं और उन पर भरोसा भी जता रहे हैं, क्योंकि कोहली इस बात को अच्छे से जानते हैं कि सही वक्त पर Dhoni टीम के लिए ज़रूर काम आएंगे। खेल के मैदान की इसी तरह की खबरें जानने के लिए बने रहिए HS NEWS के साथ। आप हमें यूट्यूब के अलावा हमारे ट्विटर हैंडल पर भी फॉलो कर सकते हैं।
देश और दुनिया से जुड़ी हर छोटी और बड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें HS NEWS और किसी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें।